नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ranjeet और आप देखना शुरू कर चुके हैं बिहार के संविदा कर्मियों का लोकप्रिय network news 444 news network. तो दोस्तों, एक बार फिर आपका हमारे चैनल में स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण खबर जो है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा कर्मी को लेकर समीक्षा बैठक जो है कि हुआ है। मुख्य सचिव के द्वारा जो है कि समाज कल्याण विभाग के साथ जो है कि समीक्षा का बैठक का आयोजन किया गया है, जिसमें जो है कि स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव भी शामिल हुए हैं और आंगनबाड़ी सेविका सहायिका सहित जो है कि आशा कर्मी तमाम लोगों के वेतन वृद्धि पर जो है कि विचार चल रहा है और सरकार जो है कि बहुत जल्द इस पर फैसला लेगी। किंतु आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा कर्मियों में भारी जो है कि आक्रोश है और ये लोग चाहते हैं कि जब सरकार को वेतन वृद्धि करना ही है तो जल्द से जल्द करके जो है कि सबका वेतन वृद्धि नए सिरे से सरकार निर्धारित कर दे। किंतु यहाँ जो है कि समीक्षा का दौर खत्म ही नहीं हो रहा है, लगातार ये लोग समीक्षा बैठक पर समीक्षा बैठक कर रहे हैं। किंतु अब जो खबर निकल कर आ रही है उसके अनुसार बहुत जल्द इन लोगों का मानदेय जो है कि वृद्धि करने पर फैसला सरकार ने कर लिया है और बहुत कम समय लगने वाला है और बहुत कम समय में ही आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा कर्मियों का वेतन वृद्धि सरकार करेगी। किंतु जो है कि बहुत सारे आशा कर्मी आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं को अब भरोसा उठ चुका है, उन्हें उम्मीद की जो लकीर थी वह जो है कि छोटी पड़ चुकी है, वे लोग उम्मीद छोड़ चुके हैं। उनका मानना है कि सरकार जो है कि उन्हें चुनाव में महज जो है कि एक तरह का लोक लुभावना वादा कर रही है, लेकिन अब वेतन वृद्धि नहीं होगा। किंतु जो है कि सरकार के तरफ से समीक्षा बैठक हो रहा है जिससे जो है कि उम्मीद बढ़ जा रही है। लेकिन आपको बताते चले कि बिहार समेत तमाम राज्यों की आशा आंगनबाड़ी सेविका सहायिका की एक ही मांग है कि उनका जो है कि वेतन कर्मचारी भविष्य निधि के दायरे तक लाने का वृद्धि सरकार करे और उससे कम वेतन वृद्धि किसी को स्वीकार नहीं है। तो आज हम तमाम आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा कर्मियों की तरफ से सरकार से यह मांग कर रहे हैं कि वेतन वृद्धि जब करना ही है तो बहुत जल्द करके और चुनाव के पूर्व जो है कि इनको वेतन वृद्धि का लाभ प्रदान किया जाए, क्योंकि इनका जो है कि बहुत सारा समय कार्य अवधि में व्यतीत हो चुका है और ये लगातार अपने सेवा में बने हुए हैं और सेवा दे रही है। ऐसे परिस्थिति में महिला होने के नाते जो है कि इनका शोषण बंद होना चाहिए और यदि जो है कि इनका शोषण सरकार बंद नहीं करती है तो अंततोगत्वा हम अपने चैनल के माध्यम से जो है कि राशि एकत्रित कर उच्च न्यायालय का रुख करेंगे और उच्च न्यायालय में वाद दायर करेंगे और निश्चित तौर पर इन लोगों के संबंध में भी जो है कि फैसला आएगा कि इन्हें राजकर्मी घोषित कर नियमित किया जाए। किंतु हम चाहते हैं कि उससे पहले राज्य सरकार अपने स्तर से जो इन्हें देना चाहती है वह राशि निर्धारित करे, क्योंकि महज जो है कि एक हज़ार और डेढ़ हज़ार की वृद्धि कर आज के महंगाई के युग में छः हज़ार और सात हज़ार रुपये जो है कि कोई महज जो है कि कोई मामूली सा रकम जिसके लिए आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा कर्मी लगातार अपने जीवन का कीमती समय जो है कि व्यतीत करती आ रही है, उससे कुछ बनने बिगड़ने वाला नहीं है। छः हज़ार, सात हज़ार रुपये से आज इस महंगाई के दौर में जो है कि क्या हो सकता है, कुछ भी नहीं हो सकता है। उतनी राशि से तो जो है कि घर की सब्जी भी खरीदा कर जो है कि नहीं आ सकता है। वैसे में जो है कि कोई जॉब करता है, कोई कार्य करता है, किसी सरकारी कर्मचारी के रूप में कार्य करता है, तो उसका ये उद्देश्य होता है कि हम अपने कार्य के बदले जो हमको पारिश्रमिक मिले, जो हमको राशि मिले, उसे अपने परिवार का भरण पोषण अच्छी तरह कर पाए और साथ ही साथ जो है कि हम अपने बाल बच्चों की पढ़ाई लिखाई, स्वास्थ्य, शिक्षा आदि की व्यवस्था कर पाए। लेकिन किंतु इस महंगाई के दौर में सरकार जो यह मजाक कर रही है, पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये राशि देकर, उससे जो है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं का शोषण के साथ आक्रोश का मामला भी बन रहा है। और हम बिहार सरकार को बता देना चाहते हैं कि समय रहते यदि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा कर्मियों के वेतन में वृद्धि कर इन्हें जो है कि इनका हक जो निबंधन विभाग जो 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 श्रम विभाग, श्रम संसाधन विभाग ने जो अध्यादेश जारी किया है, जिसका पत्र कल भी जिलाधिकारियों को भेजा गया है, जिसमें कहा गया है कि बिहार में किसी को जो है कि तय श्रमिक कानूनों के अनुसार छः सौ ग्यारह रुपया अति कुशल मजदूर के लिए जो राशि तय की गई है, उससे कम राशि किसी को दिया जाना कहीं से न्यायोचित नहीं है। यह जब बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के सचिव स्वयं लिखकर सभी को जो है कि बता रहे हैं, ऐसे में मैं पूछना चाहता हूं कि फिर जब यह न्यायोचित नहीं है तो कैसे जो है कि बिहार के आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा कर्मियों को कम मानदेय दिया जा रहा है, जब बिहार सरकार स्वयं स्वीकार करती है कि छः सौ ग्यारह रुपये से कम जो है कि किसी को दिया जाना न्यायोचित नहीं है और सख्त कार्रवाई का निर्देश भी देती है और यहाँ तक बताती है कि सभी को जो है कि कर्मचारी भविष्य निधि के दायरे में लाया जाएगा। तो आंदोलन यदि आशाकर्मी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका जो है कि अभी watch and wait and watch की मुद्रा में है, वह इंतजार में है, वह देख रही है कि सरकार जो है कि उनके लिए क्या कदम उठा रही है, कितना जो है कि उनको मिलने वाला है, कितना जो है कि सरकार दे रही है। उसके बाद जो है कि भयंकर आंदोलन की शुरुआत होगी और उसमें जो है कि न्यायालय में भी याचिका दायर होगा। हम सरकार को बता देना चाहते हैं और सरकार खुद जानती है कि न्यायालय क्या निर्णय देती है और उच्च न्यायालय से उच्चतम न्यायालय तक जब मामला जाएगा तो जब से ही आंगनबाड़ी सेविका आशा कर्मी सहायिका का जो है कि नियोजन हुआ है, उस नियोजन की तिथि की रोज से जो है कि उनको वेतनमान जोड़ कर देना होगा। उससे पहले जो है कि सरकार को सचेत करने के लिए, सरकार तक आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा कर्मियों की मांग पहुंचाने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना एकदम आवश्यक है। तो जितने भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा कर्मी इस चैनल पर आ गए हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, क्योंकि हम आप ही की बात कर रहे हैं, आप ही की मांग को उठा रहे हैं, आप जो है कि पाँच छः मिनट का समय हमारे वीडियो में दीजिएगा, वीडियो को वॉच कीजिएगा, फुल वीडियो वायरल होगा, आपकी आवाज़ जो है कि डिजिटली रूप से सरकार तक पहुंचेगी। और डिजिटल इंडिया का सपना केंद्र सरकार ने इसीलिए देखा है ताकि जो है कि तमाम आशाकर्मी, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका सहित जितने भी कर्मी हैं, सारे लोगों की बात डिजिटली तौर पर सरकार तक पहुंचे और जो है कि सरकार इनकी मांगों पर जो है कि पूरा विचार करते हुए समय रहते इनकी जो है कि सारी मांगें पूरी कर दे। और हम लगे हुए हैं और हम लगातार जो है कि आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, आशा कर्मियों की मांग को उठा रहे हैं। और जो है कि अब वह दिन दूर नहीं जब आशा कर्मी, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिकाओं की मांग सरकार को मंजूर करनी पड़ेगी, क्योंकि सरकार किसी के ऊपर एहसान नहीं कर रही है। सरकार का जो है कि यह वर्क है, सरकार का वर्क जो आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, आशा कर्मी कर रही है उसी के बदले वेतन की मांग कर रही है। और सबसे ज़्यादा आक्रोश का विषय यह है कि श्रम संसाधन विभाग बार बार जो है कि पत्र लिख कर यह बातें कह रहा है कि आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, आशा कर्मी या कोई भी संविदा कर्मी हो, वे जो है कि अति कुशल की श्रेणी में आते हैं और उनका जो है कि ईपीएफ कटना चाहिए, ईपीएफ की राशि सरकार को जमा करनी चाहिए। ऐसे में जो है कि सरकार जब तक इनके वेतन को बारह हज़ार से अधिक नहीं करेगी तब तक ईपीएफ की राशि की कटौती भी संभव नहीं है। इसलिए सरकार सारी बातों को जानती है और सारी बातों को समझती है और सरकार बहुत जल्द इनकी मांगों को पूरा करे। वैसे तो हम न्यायालय का रुख करेंगे ही। तो इस वीडियो पर आप लोग जो है कि अपना राय व्यक्त कीजिए और सरकार तक इस आवाज़ को पहुंचाइए। चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।